मैं मानता हूं कि दो महीने तीन महीने में बच्चे सिलेबस भी खत्म कर सकते हैं, बच्चे मैथ भी सीख सकते हैं, बच्चे कंपटीशन में निकाल सकते हैं, लेकिन वो बच्चे अलग होते हैं बेटा। वो वो बच्चे होते हैं जो आईआईटी से पास है, जो एनआईटी से पास है, जिनकी मैथ्स बहुत अच्छी है, जिन्होंने पहले भी तैयारी कर रखी है, जिनका ऑलरेडी एजुकेशन बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, जो बहुत अच्छे परिवार से बिलोंग करते हैं, जिनकी बहुत महंगे स्कूल में स्कूलिंग हुई है, वो बच्चे दो तीन महीने में भी कर सकते हैं। लेकिन ज्यादातर जो बच्चे हैं जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं वो बहुत गरीब तरीके से, बहुत लोअर मिडिल क्लास से हैं, जिनको बहुत बढ़िया स्कूलिंग नहीं हुई, जिनकी एजुकेशन कोई बहुत बढ़िया नहीं हुई, जिनके टीचर्स कभी बहुत अच्छे नहीं मिले। तो आप ये मत सोचो कि मैं दो महीने तीन महीने में कर लूंगा। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी में आए हो तो एक साल, एक साल का टारगेट बना के रखो। आप कितने भी कमजोर क्यों ना हो, एक साल में मेरे दोस्त आप मैथ्स भी सीख सकते हो, रीजनिंग भी सीख सकते हो, इंग्लिश भी अच्छे से समझ सकते हो और जीएस भी तैयार कर सकते हो। एक साल का समय लगेगा, क्योंकि इस एक साल में बेटा आपको सिलेबस भी पढ़ना है, उस सिलेबस पढ़ने के बाद उस सिलेबस का रिवीजन भी करना है, सिलेबस रिवीजन के बाद आपको सिलेबस की प्रैक्टिस भी करनी है, प्रैक्टिस हो जाने के बाद आपको मॉक टेस्ट भी लगाने हैं, तब जाके आप तैयार हो पाओगे। और ये सारा प्रोसेस एक साल का समय लेगा, वन ईयर का। वो बहुत अलग बालक होते हैं मेरे दोस्त जो छह महीने में ही काम कर लेते हैं। भाई उनकी क्षमता डबल है, हर इंसान की क्षमता अलग-अलग होती है। मैं अगर दस आदमी खड़े कर दूं और बोलूं ईंटा लेके पहाड़ पे चढ़ो, तो कोई आदमी अपने सर पे पांच ईंटा ही रख पाएगा, कोई दस ईंटा ही रख पाएगा। हो सकता है कोई आदमी ऐसा हो जो चालीस ईंटा लेके पहाड़ चढ़ जाए, चालीस ईंट रख, सर पे रख के। हर आदमी की क्षमता अलग-अलग होती है, सबको एक तराजू में जो है नापना बंद करना पड़ेगा।